नमस्कार दोस्तों क्या आप लोगों के पास भी ऐसे सोने पड़े हुए हैं ऐसे सिक्के पड़े हुए हैं जिनको आप सेल करना चाहते हो लेकिन आप लोगों के पास उच्छे डॉकुमेंट नहीं है तो इसका एक तरीका है जिससे आप लोग अपने सोने को बेच सकते हैं बेचना चाहते हैं, उनकी कोई भी document detail नहीं है उनके पास, gold पड़े हुए हैं, सिक्के पड़े हुए, bars पड़े हुए हैं, तो कुछ condition है जिनमें आप लोग नहीं भी बेच सकते हो, लेकिन कुछ condition है जिसमें आप लोग बेच सकते हो, और वो क्या तरीका है आप लोगों को इ ध्यान रखना होगा उसकी purity का, किसी भी सोनार के पास जाते हैं, अगर आप कम जानकार होंगे, तो जायर सी बात है कि वो आप लोगों को चूना लगा सकता है, तो इस चीज से बचने के लिए आप लोग सबसे पहले 2-3 दुकानों का मुआइना कीजिएगा, जहां पे आप लोगों को पता चल पाए कि आपके सोने की purity क्या है, purity को मापने के एक तरीका है, 24 karat का होता है, 22 karat का होता है, 24 karat वाला सबसे सुद्ध सोना होता है, 22 karat का उसमें कुछ दूसरे metal मिला दिये जाते हैं, जैसे कि चांदी वेगर मिला करके उसको थोड़ा ठोस किया जाता है, जैसे कि उसके designing सही करी जाए, अगर pure सोना की बात करते हैं, तो pure सोना काफी लचीला होता है, उसको गलाना काफी आसान होता है, तो इस तरह से आप लोगों की purity का पता चल पाता है कि आपका सोना कितना pure है, उसी हिसाब से आपकी market value भी decide होती है, जितने कम karat का सोना होगा, अगर हम लोग trading price की बात करें, तो almost 50,400 के आसपास चल रहा है, आप लोग अपने सोनार से पता कीजिएगा, अगर आप लोग बेजना चाहते हैं, तो देखिए अगर आप लोग के पास सोना पड़ा हुआ है, चाहे ज्वलरी के रूप में पड़ा हो, चाहे coin के रूप में अगर आप लोग उसे sell करना चाहते हैं, तो कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले आप लोग को उस gold को chain करना होगा, जिस भी सोनार के पास जा रहे हैं, गोल्ड के साथ, ठीक है, तभी आप लोग उसको sell कर सकते हैं, अब वो सोनार आप लोगो की purity check करेगा, आपके सामने सोने को गलाए ओल आएगा, देखेगा कितना pure सोना है आप लोगों का, फिर उसके हिसाब से आप लोगों को वो coin या फिर bars के रूप में सोना देगा, उसी value का, ठीक है, अब उसके बाद आप उसको sell कर पाएंगे, directly आप लोग ये सोच रहे हो कि आपके पास पुस्तैनी जेवर और आप जा करके उसको direct बेज करके पैसे credit कर सको, तो ये possible नहीं है, ठीक है, आप लोगों को सबसे पहले उसे गला करके उसकी purity चेक करी जाएगी, फिर उसके बदले आपको सोना दिया जाएगा, coin या फिर bar के रूप में, या फिर jewelry वगेरा, जो भी आप लोग बनवाना च चाते हो, उसके रूपे, फिर उसके बाद आप उसको sell करके उनसे पैसा ले सकते हो, अब यहाँ पर एक चीज और ध्यान दखिएगा, कि अकर आपने coin या फिर bars, bank वगेरा से खरीदा हुआ है, bank से buy किया हुआ है, तो वो नहीं हो पाएगा, ठीक है, वो change नहीं हो पाएगा उसकी selling possible नहीं है, अगर आपके पास document नहीं है, आपको bank में जा करके visit करना पड़ेगा, उनको बताना होगा, और आपको bill अपना निकलवाना पड़ेगा, वहाँ से निकलवा करके उनको sell कर सकते हैं, आप, next is दोस्तो, कि आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, कि registered दुकान वालों से, ठीक है, आपके जिले में, आपके सहर में एक registered दुकान, उनका पूरा क्या सकते हैं, कि good होता है, और एक जगह जा करके व्यापार मंडल में उनका registration होता है, तो ऐसी दुकानों से ही, आप लोग अपने सोने की लेंदिन कीजिएगा, किसी भी फरजी दुकान से, फरजी सुनार से, आप लोग सोने की लेंदिन मत कीजिएगा, वरना वहाँ पे आप लोगों को जो बिल होगी, वो purity बिल नहीं मिलेगी, फिर आप लोगों को future में चल करके, अगर by just income tax की rate वगरा पढ़ती है, तो आप लोगों को वहाँ पे दिक्कत हो सकती है, और यहाँ पे जो आप लोगों को बिल मिलेगा, जो भी आप लोग गोल्ड से गोल्ड exchange करेंगे, उसका बिल जनरेट हो करके आप लोगों को मिलेगा, वो बिल आप लोग अपने पास रखिएगा जरूर, जिससे कि आपको future में अगर जो भी आप documents देंगे, क्योंकि अगर आप Sony को प् करके कर देगा, कि चलो भी यह हमें कमाई करनी है, तो इस तरह के भी possibility है, और इस तरह की चीजे होती भी है, लोग इन सब चीजों से बचते हैं, लेकिन बाद में अगर वो सुनार पकड़ा जाता है, किसे भी fraud में, अगर आप लोगों का नाम उनके सामने आता है, तो आप फसोगे वहाँ, पेसलिए आप लोग बिल्कुल साब सिधा और साब सुथरा काम कीजिएगा, तो आप लोग को यह clear हो गया, कि आप लोग किस तरह से जिनके documents नहीं है, आप लोग के पास, वो सोना बेज सकते हैं, और emergency में आप लोग उनको use कर सकते, क्योंकि इस समय सोने की प्राइस भी ठीक टाक है, अगर बेजते हो, तो सही प्राइस भी आप लोगों को मिल सकती है, ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो लाइक कीजिएगा, दूसरों तक पहुचाएगा, और उनको भी बताएगा, क्योंकि इस तरह के viewers काफी जादा हैं, उनकी मदद हो पाएग बाकि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, इसे तरह की और वीडियो देखना चाते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और बलाइक करो क्लिक कीजिएगा, कोई भी कुश्चन हो, इस तरह लिडिए यास टॉपिक के वियॉन, तो आप लोग वो भी मुझे नीचे कॉमेंट बॉक्स पर बता सकते हैं, या फिर मुझे इंस्टाग्राम या फिर फेस्टूप पर सेंड कर सकते हैं, अगर आप लोग सेयर मार्केट और मुचुल फंड में अन्वस्मेंट करना चाते हैं, तो नीचे मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में भी पिन किया हुआ है, लिंक जहां से आप लोग डिमेट अकाउंट खोल करके सेयर मार्केट में गोल्ड वगेरा में ट्रेड वगेरा कर सकते हैं, साथ ही मुचुल फंड में डारेक्ट इंवस्मेंट बना सकते हैं, हम लोग नेक्स वीडियो मिलते हैं, आप लेको का दिन जाए हिना